नमस्कार, राम राम शाह VICS Classes के रीडिंग सेशन में आपका स्वागत है। ये हमारा continuously I think twenty seventh session है रीडिंग का। रीडिंग पे स्टूडेंट्स जनरली इसको अवॉइड करते हैं। I don't know why, I don't know the reason. The fact is जितनी आपकी अच्छी रीडिंग होगी उतना ही आपका इंग्लिश पे अच्छा होल्ड होगा। नए वर्ड्स भी कुछ आपके सामने आते हैं। दूसरा, जो कंटेम्प्रेरी मुद्दे हैं उनके बारे में जानकारी आपसे रीडिंग के थ्रू ही आती है। So more you read, more variety of reading is there, there are better chances of scoring high in the examination. आप एग्ज़ाम में हाई भी स्कोर कर सकते हैं, uh, क्योंकि one third part is always based on reading skills. तो इसके लिए आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने रीडिंग स्किल्स को निखारिए, क्योंकि ये वो वाला हिस्सा है जो एकदम से नहीं uh, आप डेवलप कर सकते, इसमें टाइम लगता है। फिक्स जो थ्योरी वाली चीज़ें हैं वो आप आसानी से कभी पे भी कहीं पे पर भी सीख सकते हैं, बट जो रीडिंग वाला पार्ट है it takes a very very long time. तो इसके लिए आप रीडिंग पे हमेशा फोकस करें, रीडिंग पे ज़्यादा से ज़्यादा आप ध्यान दें। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के आर्टिकल की। India's demographic time bomb. What is demographic? तो डेमोग्राफिक होती है आपका जो आप कह सकते हैं हमारी जो जो वर्तमान व्यवस्था है उसमें जो हमारी जो पॉपुलेशन है उसका हिसाब किताब, पॉपुलेशन की जो स्टडी है that is called demography. Dem का मतलब होता है लोग, वैसे भी आप जानते हैं डेमोक्रेसी वर्ड इसी से बना है। तो लोगों का जो अध्ययन है, लोग किस उम्र के हैं, क्या उनका एम्प्लॉयमेंट है, आ, किस एरिया के रहने वाले हैं, क्या पॉपुलेशन डेंसिटी है, ये जो स्टडी होती है टोटल डेमोग्राफी के तहत आती है। आ, इसमें कल्चर की स्टडी जनरली हम लोग डेमोग्राफी में नहीं करते हैं। इसमें एज, एम्प्लॉयमेंट, इकोनॉमिक फैक्टर्स ये वगैरह ज़्यादा काउंट करते हैं। Without a manufacturing base to provide mass employment, हमारे देश में अगर मैन्युफैक्चरिंग बेस नहीं है, मास एम्प्लॉयमेंट, आम जन को एम्प्लॉयमेंट देने वाला, the country faces potholes in its growth journey. Potholes का मतलब द खड्डे जो सड़क में पड़े होते हैं, जो अपनी यात्रा में इसको काफ़ी खड्डे देखने को मिल सकते हैं, रुकावटें। तो यहाँ पे खड्डे का मतलब से, खड्डे से मतलब है रुकावटें। तो इस तरीके से किस कॉन्टेक्स्ट में कोई वर्ड आता है दूसरे कॉन्टेक्स्ट का और वो जो अपना अर्थ देता है, भिन्न देता है अपने कॉन्टेक्स्ट से, दैट इज कॉल्ड आपका we call it figurative sense, जो आपका अलंकार के रूप में प्रयोग किया जाता है इनका। तो किसी भी अर्थव्यवस्था में अगर मास एम्प्लॉयमेंट की बात की जाती है तो उसमें मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर का बड़ा अहम रोल होता है, क्योंकि जब भी आप चीज़ों का निर्माण करते हैं तो उसमें लेबर की बहुत ज़रूरत पड़ती है। तो मास स्केल पे अगर आपको रोज़गार अगर चाहिए तो आपको जो है मैन्युफैक्चरिंग पे रिलाई करना पड़ता है। इंडिया में ब्रिटिश, बिफोर ब्रिटिश, ब्रिटिश लोग आए उनसे पहले कभी भी बेरोज़गारी नहीं होती, क्योंकि डिफाइंड ट्रेड था, हर आदमी अपने अपने ट्रेड में लगा हुआ था, तो वहाँ पे लेबर का ज़्यादा सही तरीके से सदुपयोग हो पा रहा था। बट पोस्ट इंडस्ट्रियलाइजेशन, इंडस्ट्रियलाइजेशन के बाद और ऑटोमेशन के बाद चीज़ों में गति तो आई, लेकिन उसके बाद इंडस्ट्रियलाइजेशन के समय बहुत ज़्यादा लोगों को जो है वो रोज़गार मिला, लेकिन ऑटोमेशन के बाद अगेन वापस से रोज़गार में कमी आई है। बट फिर भी आपके पास कोई चॉइस नहीं है, मास में अगर आपको एम्प्लॉयमेंट देना है तो उसके लिए प्रोडक्शन और जो मैन्युफैक्चरिंग है वो सबसे आसान तरीका होता है। In India it is all about the age of 25। Bharat में ये 25 साल की उम्र के का मसला है सारा का सारा। That's the, that is the medium age of the entire country. ये हमारे देश की मीडियम एज है 25 साल। And there are over 600 million Indians, कम से कम नाना करते आपके पास 60 करोड़ भारतीय हैं, more than half of the population, जो भारत की आधी जनसंख्या से भी ज़्यादा हैं, वो आर एज 25 और यंगर, जो 25 साल या 25 साल से छोटे हैं। भारत की आधी से ज़्यादा जनसंख्या 25 साल से कम उम्र की है या 25 साल की है। Young people are everywhere you look, हर जगह जवानों की भीड़ है, इन द स्ट्रीट्स, गलियों में, ऑफिस में, दुकानों में, कैंपसेस में, and bring them a mood that is progressive, optimistic and dynamic. और ये एज होती है जिसमें आदमी बहुत ज़्यादा जोश में होता है, तो वो क्या होता है, मूड लेके आता है प्रोग्रेसिव होने का, आशावादी है, आप ऑप्टिमिस्टिक होता है, डायनेमिक है, जोश से, जुनून से, शक्ति से भरा हुआ, प्रोग्रेसिव है। बट लेटली, लेकिन पिछले कुछ समय में, this optimism has been on the wane, on the wane, wane का मतलब होता है डिक्लाइन, ये जो है आपका ऑन the when का मतलब होता है डिक्लाइन पे होना। तो ये जो मूड है ऑप्टिमिज्म का, जो आशावाद का, ये थोड़ा गिर रहा है। And unemployment figure climb alarmingly higher, जब हमारा जो एम्प्लॉयमेंट फिगर है, अनएम्प्लॉयमेंट का जो फिगर है, बेरोज़गारियों का जो आंकड़ा है, बेरोज़गारों का, वो बहुत ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रहा है। Despite World Bank figure showing that India has now overtaken France as the world's sixth largest economy. Bharat France जो दुनिया की छठी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है थी, उसका, उसकी, उसको पार कर चुका है, यानी भारत दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थ, पांच बड़ी अर्थव्यवस्थाओं में है इस समय। Unemployment is particularly of concern as Modi government starts to look towards the next year's general election. ये पुराना आर्टिकल है। अगले साल का जब वो जनरल इलेक्शन देख रहे हैं आ, मोदी गवर्नमेंट, तो आ, इसमें बेसिकली उनको अनएम्प्लॉयमेंट की जो है वो बड़ी समस्या का सामना करना पड़ सकता है। एंड दिस लेटेस्ट अनएम्प्लॉयमेंट, और ये जो हाल ही का जो अनएम्प्लॉयमेंट स्पाइक, स्पाइक का मतलब होता है ग्रोथ, बढ़ोतरी, इज अनडाउटेबली यूथ लेड। और ये जो अनएम्प्लॉयमेंट में जो बढ़ोतरी है वास्तव में इसमें युवा ज़्यादा है। A job creation is Unable to keep the pace with vast numbers of job seekers. तो keep the pace, keep the pace का मतलब होता है या कीप पेस का मतलब होता है आ, तालमेल बिठाए रखना या समान गति करते रहना। तो जो जॉब क्रिएशन है, जो जॉब्स को बढ़ाने का, काम को जो बढ़ाने का जो क्रिएशन है, वो गति नहीं रख पा रहा है ज़्यादा बड़ी संख्या के साथ ऑफ न्यू जॉब सीकर्स, जो नए जॉब सीकर्स आ रहे हैं, लीविंग एजुकेशन, जो शिक्षा छोड़ रहे हैं, and entering the work force, जो वर्क फोर्स में एंटर हो रहे हैं। There is a phrase for this, इसके लिए एक फ्रेज है द डेमोग्राफिक डिविडेंड। इसको हम कहते हैं डेमोग्राफिक डिविडेंड। डिविडेंड होता है लाभांश, डेमोग्राफिक होता है मानवता से, मानव, मानवीय लाभांश हम इसको कह सकते हैं, मानव से जुड़ा हुआ। इसको हम फ्रेज को कहते हैं डेमोग्राफिक डिविडेंड। ज़्यादा से ज़्यादा युवा जो वर्कफोर्स में आ, शामिल होते हैं उसको इंग्लिश लैंग्वेज में कहा जाता है डेमोग्राफिक डिविडेंड या अर्थशास्त्र की भाषा में। It refers to the economic growth potential represent, represented by shifting age demographics, particularly when those of working age 15 to 64. तो ये कह रहा है इकोनॉमिक ग्रोथ का पोटेंशियल, संभावनाएं दर्शाता है, प्रेजेंट की जाती हैं, प्रदान की जाती हैं। Shifting age of demographic, shifting age demographic, जो एज शिफ्ट होती है, particularly when those of working age 15 to 64 outnumber those in non working age categories. Non working age categories कौन सी? बिलो 15, अबव 60, 64। तो इन कैटेगरी जो है, ये दोनों कैटेगरी में जहाँ पे आउट नंबर कर देना यानी संख्या में ज़्यादा हो जाना, 15 से 64 साल की एज का जो बैंडविड्थ के जो लोग हैं, ये ज़्यादा से ज़्यादा जो वर्कफोर्स में शामिल होते हैं, आउट नंबर कर जाते हैं, जो कि ऐसे लोग जो काम नहीं कर सकते उनको, उसको हम कहते हैं demographic dividend. Generally this sort of bulge, bulge का मतलब होता है इंक्रीज, बढ़ोतरी। वैसे बल्ज होता है गुमड़ या सूजन या उभार। ये जो उभार है is considered a boon, boon का मतलब होता है बेनिफिट फॉर एन इकोनॉमी, अर्थव्यवस्था के लिए, as a large number of productive workers, जहाँ पे बहुत बड़ी संख्या में productive workers means accelerated economic growth, जहाँ पे जिसका अर्थ ये होता है कि आप एक्सेलरेटेड इकोनॉमिक ग्रोथ के जोन में प्रवेश कर रहे हैं, जहाँ आपकी अर्थव्यवस्था और बढ़ने वाली है। And given India's vast number of young people, जहाँ पे भारत में बहुत ज़्यादा यंग लोगों की जनसंख्या है। आ, उसके बाद आपका आता है and apparently high growth rates, जहाँ पे भारत की स्पष्ट रूप से हाई ग्रोथ रेट है, is a shining example of how demographic dividend can pay off. ये चमकदार उदाहरण है कि कैसे डेमोग्राफिक डिविडेंड है वो can pay off. Pay off का मतलब फ़ायदा पहुंचाना, तो हमें कैसे फ़ायदा दे सकता है। देखिए क्या होता है, बहुत से देश तो इस चीज़ से जूझ रहे हैं कि हमारे पास वर्किंग पॉपुलेशन ही नहीं बची, जैसे जापान, यूरोपियन कंट्रीज़, जहाँ पे बहुत से देशों में वर्किंग पॉपुलेशन नहीं बची है।
There is just one problem, वहाँ पे केवल एक ही समस्या है, there is simply aren't enough job, कि यहाँ पे हमारे यहाँ पर्याप्त रूप में काम नहीं है, यानी रोज़गार नहीं है। To keep up with the demand, demand से तालमेल बिठाए रखने के लिए India needs to employ, Bharat को जो है एम्प्लॉय करना है around a million people each month, कम से कम एक महीने में 10 लाख लोगों को रोज़गार दें तब काम चले। While jobs are being created, जब जब जॉब्स क्रिएट की जा रही हैं, it falls well short, jobs तो क्रिएट हो रही हैं लेकिन जिस तरीके से लोग जो काम करने के लायक हैं वो बढ़ रहे हैं उससे कम रह जाता है। फॉल शॉर्ट का मतलब है कम रह जाना। कॉजिंग अनएम्प्लॉयमेंट टू स्पाइक, और इससे अनएम्प्लॉयमेंट में बढ़ोतरी होती है, स्पाइक का मतलब बढ़ना। It hit 6.23 a few months ago, unemployment rate तो जो था वो भारत में 6.23% था, जो बढ़ोतरी थी अनएम्प्लॉयमेंट रेट में कुछ महीने पहले। Almost double what it had been less than a year earlier, जो कम से कम डबल हो गई है, uh, जो इससे काफ़ी कम थी पिछले साल में। राइट now इसी वक्त there are 31 million Indians, 31 million Indians है, यानी तीन लोग, तीन करोड़ दस lakh Indians looking for jobs जो काम ढूंढ रहे हैं। Which speaks to something deeply concerning about the current pace of job creation, जो चिंतित करता है जो करंट जो गति है जॉब क्रिएशन की या काम बढ़ाने की या रोज़गार बढ़ाने की। रोज़गार वृद्धि, जॉब क्रिएशन जो है एक, एक हमेशा से ही बड़ा मसला रहा है भारत जैसे देश में, जहाँ जनसंख्या हमारे यहाँ पर हमेशा ही एक लेवल पे बढ़ती रहती है, कभी रुकती नहीं है। The government says, सरकार कहती है adding new jobs is a priority, नई जॉब्स को जोड़ना प्रायोरिटी है। And that 3.11 million jobs were created in the 6 months period of February this year. पिछले फरवरी में कम से कम इकतीस लाख दस हज़ार जॉब्स जो हैं वो क्रिएट की गई पिछले छः महीने में, फरवरी this year, पिछली फरवरी तक। Although the independent research firm, हालांकि जो रिसर्च फर्म है centre for monitoring Indian economy, जो इंडियन इकोनॉमी को मॉनिटर कर रही है, says that figure is closer to 1.8 million, कि जो फिगर है वो लगभग 18 लाख का है, 31 लाख का नहीं है। Even the lower end of the scale, अगर हम बात करें निचले तबके की, that is staggeringly high number of jobs, जहाँ पर बहुत ज़्यादा जॉब्स होती हैं, बहुत ज़्यादा रोज़गार होता है, and would be a feather in cap of any nation, जो किसी भी देश के फेदर इन अ कैप का, कैप का मतलब होता है अचीवमेंट, uh, ये किसी भी देश के लिए एक अचीवमेंट होती है। Just not unfortunately for India, केवल भारत के लिए ही नहीं। देखिए जो लोअर लेवल जॉब्स होती हैं जहाँ पे मास को काम में लगाया जा सके, वो अगर ज़्यादा हैं तो वो किसी भी देश की अचीवमेंट होती है। How does this पे प्ले आउट और ये कैसे चलता है। In March the government advertised 90,000 new positions with Indian Railways, the country's largest employer. Bharat में मार्च में नब्बे हज़ार नई वैकेंसी अनाउंस की इंडियन रेलवे ने, कंट्री जो देश का सबसे बड़ा एम्प्लॉयर है। There were 25 million applicants, उसमें कम से कम ना ना करते दो करोड़ पचास लाख application I, more than entire population of Australia, जो ऑस्ट्रेलिया की जनसंख्या से भी ज़्यादा है। Even by Indian standard, Bharat के भी स्टैंडर्ड से देखें, where the stability of government job is highly prized, जिसमें गवर्नमेंट जॉब में जो स्थिरता है उस, उसको बहुत ज़्यादा माना जाता है, वो बहुत ज़्यादा कीमती है। There was an alarmingly high turnout, और इसमें भी बहुत ज़्यादा टर्नआउट था। गवर्नमेंट जॉब्स में लोग ज़्यादा अप्लाई इसलिए करना चाहते हैं क्योंकि वो स्टेबल होती है, जॉब जाने के बीच में कोई उसमें ऐसी सिचुएशन नहीं होती। Particularly for semi skilled job, जो काफ़ी जो सेमी स्किल्ड जॉब्स हैं, सेमी स्किल्ड जॉब्स कौन सी होती हैं जिसमें आपको कुछ स्किल्स चाहिए, जैसे लोको पायलट है या फिर जैसे डी ग्रुप की वैकेंसीज हैं, ये सेमी स्किल्ड या लो स्किल्ड जॉब होती हैं जहाँ पे आपको ज़्यादा हाई लेवल की स्किल्स की ज़रूरत नहीं पड़ती है। It wasn't the first time. In 2016, 19,000 applicants vied for 114 advertised jobs as street sweepers. Among them people were uh, with MBAs. And पिछले 2016 में 19,000 एप्लीकेशंस आई थी 144 जॉब्स के लिए, जिसमें स्वीपर्स की, स्ट्रीट स्वीपर्स की, जो गलियों में झाड़ू लगाने की जॉब्स थी, उसमें से उसके लिए 19,000 लोगों ने एप्लीकेशन दी और उसमें एमबीए भी शामिल थे झाड़ू वाली जॉब के लिए। So this is how it is. While the youth bulge is the driver of the problem, जब यूथ की जो बढ़ोतरी है वो इसका प्रे जो है बढ़ाने वाला है इस समस्या को। There are other factors at play, दूसरे फैक्टर्स भी हैं। As Indian continues to transition from largely agrarian based economy into something more modern, जिसमें भारत अर्थ जो कृषि आधारित अर्थव्यवस्था को छोड़ के ज़्यादा जो आधुनिक अर्थव्यवस्था उसकी तरफ बढ़ रहा है। Its citizens want a slice of the pie, तो वो उस जो वो जो हिस्सा है उस पाई में जो उस उसमें सारे के सारे सिटीजन्स अपना हिस्सा चाहते हैं। Young people armed with smartphones, जिनके पास स्मार्टफोन्स हैं, are not content scratching out a life of subsistence farming और वर्किंग एज लेबरर्स। तो जो ज़्यादातर यूथ जिसके पास स्मार्टफोन है वो ज़िंदगी जो है वो गरीब की तरह सबसिस्टेंस, गरीबी की खेती से और जो वर्किंग एज लेबरर से बाहर निकल के अच्छी जॉब्स चाहता है। सो this is it, ये आज का आर्टिकल था आपका। तो इसमें बता रहा है कि कैसे जो यूथ है वो भारत का वो जो डेमोग्राफिक जो डिविडेंड है, यानी कि मैं कहूँ मानवीय जो फ़ायदा है, जो लाभांश है भारत का, ये है कि भारत में जो मेजोरिटी जनसंख्या है मोर देन फिफ्टी परसेंट पंद्रह से चौंसठ के ब्रैकेट में आती है, जो वर्किंग क्लास पॉपुलेशन जिसको हम कह सकते हैं, वर्किंग पॉपुलेशन हम कह सकते हैं, जो वर्क कर सकती है। तो ऐसी स्थिति में जो जॉब क्रिएशन हो रहा है वो उस गति से नहीं हो रहा जिस गति से रोज़गार चाहने वालों की संख्या बढ़ रही है। तो फिर बेरोज़गारी के जो आंकड़े हैं वो दिए हैं और गवर्नमेंट के कुछ दावे हैं कि इकतीस लाख कुछ दस ऐसी कुछ दस हज़ार कुछ जॉब्स क्रिएट हुई हैं। तो जबकि वो कह रहे हैं कि कुछ इंडिपेंडेंट एजेंसी कह रही कि अट्ठारह मिलियन जॉब ही, यानी कि आपकी वन पॉइंट एट मिलियन यानी कि अट्ठारह लाख जॉब से कुछ या ऐसा कुछ जॉब ही अठारह लाख है आई थिंक इतनी ही जॉब्स क्रिएट हुई हैं, ज़्यादा जॉब्स क्रिएट नहीं हुई हैं। तो ये कुछ इश्यूज हैं जिनको लेके मसले चल रहे हैं। तो ये जो बढ़ोतरी है, स्पाइक है अनएम्प्लॉयमेंट में, इसको लेके काफ़ी कंसर्न्ड है author. Thank you so much, आज के लिए इतना ही। नमस्कार, राम राम साहब।